ओके गाइज, शुरू करते हैं फिर आज की क्लास। तो जो लोग पहली बार क्लास में आए हैं, चाहे रिकॉर्डेड हो चाहे लाइव हो, स्वागत है आप लोगों का Qtricks पे। और हम लोग कवर कर रहे हैं Screening test UKPSC lecturer का, जिसमें हम लोग जीआईडी वाला सेक्शन कवर कर रहे हैं जो 25 नंबर कैरी करता है। Syllogism का, Syllogism का जो पहला लेसन है वो कल हम लोग पढ़ चुके हैं, यदि आपने नहीं देखा है तो उसमें बेसिक चीजें मैंने आपको एक्सप्लेन की हैं, वहां पे जरूर देख लीजिएगा। और आज जो है Syllogism की या Syllogism की जो भी आप कहें उसको, उसका नेक्स्ट क्लास है और एक घंटे में हम लोग 50 क्वेश्चन आज करने की पूरी कोशिश करेंगे। हालांकि क्लास थोड़ा लेट हो गई है तो कोशिश करेंगे जितने क्वेश्चन हो जाएं, ठीक है, 50 क्वेश्चन करने की कोशिश तो करेंगे ही करेंगे, जल्दी जल्दी करेंगे। उससे पहले यानी क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले आज मैं आप लोगों को जो आइदर और वाला कंसेप्ट है उसको मैं ब्रीफली एकदम जल्दी से समझा दूंगा आपको, जिससे कि आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएं, कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। आइदर और वाले कल मैंने कुछ केसेस बताए हुए थे आपको, ठीक है। तो चलिए हम लोग बढ़ेंगे अगली स्लाइड की तरफ और उसमें देखेंगे कि आइदर और वाला केस क्या होता है, ठीक है। गुड इवनिंग हेमलता। चलिए तो भाई बहुत ज्यादा लेट नहीं करते हैं। अब देखिए केस ऑफ आइदर और, कल मैंने आपको बताया था आइदर और वाली कंडीशन क्या है। आपके सामने जब दो कंक्लूजन ऐसे दिए हों, मान लेते हैं कि A, option 1, option 2, option 3, option 4, यानी चार कंक्लूजन आपको दिए हुए हैं, उसमें से कोई दो गलत हैं, ठीक है, कोई दो गलत हैं, तो पहली कंडीशन क्या है कि दोनों का गलत होना जरूरी है, दोनों का गलत होना जरूरी है, ठीक है। गलत होने के बाद आपको देखना है ऑप्शंस में कि आइदर और वाला ऑप्शन है या नहीं है। यदि आइदर और वाला ऑप्शन है तो जो दोनों गलत हैं उसमें आपके जो, जो भी आपके, अ, आइटम्स हैं, मतलब जैसे all A R B, all B R A, इस टाइप से जो ए और बी हैं वो सेम होने चाहिए। यदि यहाँ पे भी ए और बी होने चाहिए और यहाँ पे भी ए और बी होने चाहिए, ठीक है। लेकिन जो केस है कि भाई ऊपर वाले में क्या होगा और नीचे वाले में क्या होगा, उसकी कंडीशन क्या है वो हमको समझनी है। केस कंडीशन 1, ठीक है, केस क्या है, सम प्लस सम नॉट, यानी कब आइदर और और का केस होगा, जब हमारा जो कंक्लूजन हो क्या हो, सम ए आर बी हो और सम ए आर नॉट बी हो, सम ए आर बी हो और सम ए आर नॉट बी हो, ठीक हो गया, और सम बी आर ए हो या सम ए आर नॉट बी हो, ठीक हो गया। दूसरा केस सम प्लस नो, यानी सम ए, ए इज बी हो, सम नो ए इज बी हो, और इसका रिवर्स उसी तरह ऑल प्लस सम नॉट। अब इसमें कहने का मतलब यह है कि आपके पास केवल तीन कंडीशन है जब आइदर और की कंडीशन लगेगी, ठीक है, ओनली थ्री कंडीशन, कि जो आपका ए और बी है ये तो सेम होना चाहिए दोनों कंक्लूजन में। दूसरी कंडीशन सम और सम नॉट यदि है दोनों में, कि पहले वाले कंक्लूजन में सम है और दूसरे वाले में सम नॉट है, उसी तरह पहले वाले कंक्लूजन में सम है और दूसरी जगह नो है, और उसी तरह ऑल है और सम नॉट है, तो इन तीनों कंडीशन में आपका आइदर और लगेगा। इसके अलावा एक और कंडीशन आती है क्या, कि भाई सारी चीजें सेम है, ठीक है, सेम क्या है, दोनों गलत हैं, दोनों में ए और बी है, दोनों में ए और बी है और दोनों गलत भी हैं, और नीचे आइदर और का केस भी दिया हुआ है, लेकिन जो ऊपर वाले कंक्लूजन में है वो है all, all A R B. क्या दिया हुआ है आपको? ऑल ए आर बी। और जो दूसरा वाला कंक्लूजन है वहां पे आपको दिया हुआ है नो ए आर बी, ठीक है, नो ए आर बी। जिस तरीके से सम, सम नॉट, सम और नो और ऑल और सम नॉट का केस है, यहाँ पे आपका ऑल और नो का केस है। तो आपको कहीं लिस्ट में ऑल और नो दिख रहा है या नहीं दिख रहा है? तो यदि ऑल प्लस नो का कोई केस आता है और सारी कंडीशन फॉलो होती हैं कि दोनों गलत हैं, आपको ऐसा लग रहा हो कि आइदर और वाली कंडीशन है लेकिन ऑल और नो है, तो वहां पे कभी भी आइदर और नहीं लगेगा। मतलब सारी कंडीशन फेवरेबल होंगी, जैसी कंडीशन आइदर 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 और और में होती है वैसी ही होंगी, लेकिन some, some not, some no और ऑल सम नॉट की जगह ऑल प्लस नो होगा, ठीक है, तो आपका नहीं फॉलो करेगा, ठीक है। सबको क्लियर है? Is it clear to all of you? Question मैं करवाऊंगा अभी तब और समझ में आ जाएगा। यहां तक सबको क्लियर है या नहीं है? ठीक है, मैंने क्या कहा, तीन ही केस होंगे आइदर और वाले, सम, सम नॉट, सम और नो और ऑल प्लस सम नॉट, ठीक है, समझ में आ गया? एक बार कंफर्म कर देना सब लोग कि क्लियर है करके। चलो भाई जल्दी से बताओ, कम ऑन, डाउट है क्या कहीं पे? क्लियर है, चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। अब हम लोग स्विच कर रहे हैं सीधे पीडीएफ की तरफ और वहां पे हम लोग क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। कल जो मैंने आपको तरीके बताए थे उसी तरीके से हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और जैसे कल आप लोग जल्दी जल्दी क्वेश्चन कर रहे थे वैसे ही आपको जल्दी जल्दी क्वेश्चंस को करना है, ठीक है। चलिए स्विच करते हैं हम लोग किसकी तरफ, क्वेश्चंस की तरफ। एक सेकेंड, चलिए तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है गाइस, ठीक है। पहला क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा होगा आपको, पहला क्वेश्चन आपके सामने आपको दिख रहा है। स्टेटमेंट दे रखा है some bats are ball, no balls is wicket, ठीक है। जल्दी से आंसर करेंगे सभी लोग। ऑप्शन आपके सामने A, A B C D E दे रखा है, देखते हैं कौन सबसे पहले करता है। जल्दी जल्दी करना है, प्रैक्टिस करनी है Syllogism की, तो जल्दी जल्दी करेंगे, उसके बाद मैं भी सोल्यूशन करवाऊंगा। स्टेटमेंट्स कंक्लूजन आपको दिया हुआ है, सम बैट्स आर बॉल और नो बॉल इज विकेट। जल्दी से बताइए क्या होगा, जल्दी जल्दी करेंगे, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा क्लास लेट भी शुरू हुई है और हमें बहुत सारे क्वेश्चन कवर करने हैं। जो लोग लाइव नहीं है, रिकॉर्डेड देख रहे हैं, आप लोग भी सॉल्व करिए, ठीक है, और अपना ऑब्जर्वेशन करिए कि कितना सही है कितना गलत है। क्या हो गया, कोई आंसर नहीं आ रहा है?
E, both, both, okay, E option के साथ गए हैं सुमंत। चलिए गाइस देखिए, जो लोग नहीं कर पा रहे हैं कोई बात नहीं, ध्यान दीजिए इधर। सम बैट्स आर बॉल, ठीक है, सम बैट्स आर बॉल मतलब some bats are ball, some bats are balls, ठीक है। फिर no ball is wicket, no ball is wicket, ठीक है, बोथ के साथ गए हैं सभी लोग, नो बॉल इज विकेट, ठीक हो गया। कंक्लूजन क्या है, some wickets are not bat, some wickets are not bat. देखो यहाँ पे some wicket are not bat है क्या, बोथ कंक्लूजन फॉलोज बोला है क्या आप लोगों ने? अच्छा ठीक है, कैसे बोल दिया भाई, some wicket are not bat, some wicket are not bat तो कहीं से कहीं तक नहीं है। यदि ये कंक्लूजन यहाँ पे ऐसा होता कि some bat are not wicket, तब जाके ये सही होता ना। क्यों? क्योंकि सारी की सारी ball, all balls are no wicket, ठीक है, और इस सारी बॉल में थोड़ा पार्ट बैट का भी आता है, यानी some bats are not wicket तो हम कह सकते हैं, बट ऑल विकेट यानी, अ, some wicket are not bat नहीं कह सकते, ठीक है। हम ये कह सकते हैं कि some wicket are not ball, some balls are not wicket, ये हम कह सकते हैं, और some bats are no wicket भी कह सकते हैं, but some wickets are ball नहीं कह सकते गाइस, ठीक है। फिर all wickets being bat is a possibility, possibility वाला केस के लिए मैंने आपको क्या बताया, ऑल विकेट्स बीइंग बैट, आपको क्या करना है, जो भी आपसे पॉसिबिलिटी में पूछा गया वो ड्रॉ कर लो। ऑल विकेट्स बीइंग बैट, भाई all wickets, all wickets being bat है ना, इज अ पॉसिबिलिटी। अब बैट, ये तो बैट है और आपको बोला गया है कि विकेट का बॉल से कोई संबंध नहीं है, ठीक है। अब आपको चेक करना है कि जो हमने नया फिगर ड्रॉ किया है, ठीक है, जो नया फिगर ड्रॉ किया है, क्या इससे स्टेटमेंट प्रभावित हो रहा है? स्टेटमेंट प्रभावित नहीं होना चाहिए, ठीक है, स्टेटमेंट प्रभावित नहीं होना चाहिए। Some bat are ball, some bat are, some bats are ball, बिल्कुल हो सकता है सम बैट्स आर बॉल, ठीक है। क्यों? क्योंकि हम इसको यहाँ भी तो बना सकते थे, बिल्कुल बना सकते थे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। No ball is wicket, no ball is wicket, ठीक है। बी बैट, बैट सही था, एक सेकंड रुकिए। All wickets being bat is a possibility, ठीक है, ऑल विकेट्स बीइंग बैट बिल्कुल हो सकता है, ठीक है। एक मिनट रुको, हाँ मैं इसको आपको अलग तरीके से समझाता हूँ जरा, थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन हो गया था। All wickets being bat is a possibility आपसे पूछा गया है, तो ऑल विकेट बीइंग बैट यानी हम विकेट को बैट के अंदर ले आए यहाँ पे और इससे नो का रिलेशन करें, बिल्कुल पॉसिबल होगा और कोई इफेक्ट तो नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होगा, कंक्लूजन सेकेंड ये वाला सही होगा पॉसिबिलिटी में, तो बी ऑप्शन आपका सही होगा, कंक्लूजन सेकंड फॉलोज, ठीक है। थोड़ा सा पे कंफ्यूजन हो गया था। Is it clear to all of you? सबको समझ में आ गया है अब क्या डाउट हुआ था? सबको समझ में आ गया है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है किसी को? अब क्लियर है?
चलो भाई क्वेश्चन नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है। पॉसिबिलिटी वाले में दिक्कत तो नहीं हो रही है? मेरा तुक्का सही है बट स्टिल आई, uh, समझा दो। ओके विक्रम समझ जाओगे आप, बहुत सारे क्वेश्चन हम करने वाले हैं, जो भी डाउट्स होंगे ना धीरे धीरे क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। ऑल टेबल आर चेयर, चलो मैं ही सॉल्व कर दे रहा हूं। All tables are chair, no chair is couch, C O U C H, ठीक हो गया। एटलीस्ट, एटलीस्ट का मतलब सम आता है, तो सम काउच और चेयर, क्या काउच और चेयर का कोई संबंध है? नहीं है, यानी ये गलत हो जाएगा। फिर नो टेबल इज काउच, देखो क्योंकि कोई चेयर काउच नहीं है और चेयर के अंदर पूरा का पूरा टेबल आता है, तो इसका मतलब इससे इसका कोई रिलेशन नहीं है, तो नो टेबल इज काउच क्या होगा आपका, सही होगा, यानी only conclusion B follows, second follows, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो मैं ही सॉल्व कर दे रहा हूं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं सॉल्व कर दे रहा हूं, आप लोगों को समझ में आ जाएगा क्योंकि आप लोग अभी तक उतने हैबिचुअल नहीं हुए हो कि सारे क्वेश्चन कर पाओ, ठीक है। No tea is coffee, but जल्दी जल्दी हम लोग सॉल्व करेंगे, बिल्कुल सुमन सही। No tea is coffee, no tea is coffee यानी नो टी इज कॉफी, ठीक है। No milk is tea, no milk is tea, यानी आपस में इनका कोई भी रिलेशन नहीं है, ठीक हो गया। No coffee is milk, no coffee is milk, क्या कॉफी और मिल्क का कोई रिलेशन है आपस में? नहीं है, तो नो कॉफी इज मिल्क गलत हो गया। फिर ऑल मिल्क आर कॉफी, क्या बोला गया? ऑल मिल्क आर कॉफी बोला गया है। अब देखो all milk are coffee, milk और कॉफी का कोई संबंध है? नहीं है। अब दोनों गलत हैं तो दोनों गलत में हम क्या चेक करते हैं कि हम आइदर और चेक करते हैं कि भाई आइदर और है या नहीं है, बिल्कुल है, तो देख लेते हैं कॉफी मिल्क, कॉफी मिल्क ये भी मैच कर रहा है, लेकिन क्या हमारा जो हमने अभी पढ़ा हुआ था वो मैच कर रहा है? यहाँ पे नो है और ऑल है। मैंने आपको भी बताया था कि ऑल और नो में यदि सारी कंडीशन फॉलो करेगा तब भी आइदर और नहीं होगा। यदि यहाँ पे क्या होता, यदि यहाँ पे सम सम नॉट होता, नहीं सी नहीं होगा सुमंत, सम सम नॉट होता, ठीक है, ऑल प्लस सम नॉट होता, ठीक है, ठीक है, तब जाके हम आइदर और लगाते, सारी कंडीशन फॉलो करेगा, लेकिन ऑल प्लस नो होगा तो वहां पे आइदर और नहीं होगा, दोनों को गलत माना जाएगा, यानी नाइदर वन और टू फॉलोज होगा। ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर होगा। मैं दोबारा रिपीट कर दे रहा हूं, ऑल और सारी कंडीशन आइदर और के फेवरेबल होंगी, लेकिन ऑल और नो यदि आ गया तो वहां पे यानी ऑल नो के पेयर में आप कभी भी जो है क्या होगा आपका आइदर और कंक्लूजन फॉलो नहीं होगा, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं फिर अब हम लोग। अब क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, ठीक है। Some boys are girls, some boys are girls, repeat please conclusion. अच्छा ठीक है विक्रम, इस क्वेश्चन को बता देना, फिर क्वेश्चन नंबर थर्ड का आपको रिपीट में कर दूंगा, ठीक है। चलो, all boy, some boys are girls, some girls are women, फिर ऑल वुमेन्स आर मेन, ठीक है, ऑल वुमेन्स आर मेन, ठीक हो गया। चलो, some man are girl, some man are girl, बिल्कुल थोड़े के, थोड़ा, जो सम मैन है वो गर्ल के अंदर एग्जिस्ट कर रहा है, यानी ये सही है। दूसरा, All boys being man is a possibility, all boys being man, यदि सारे के सारे, क्या कह रहा है, ऑल बॉयज बीइंग मैन, क्या सारे के सारे बॉयज मैन हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि यदि हम इसको बड़ा कर दें तो हमारे स्टेटमेंट्स पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यानी सेकंड भी आपका सही होगा। Both one and two follows option number D. ठीक है, जरा क्वेश्चन नंबर थर्ड का फर्स्ट कंक्लूजन डिस्कस कर लेते हैं, विक्रम को प्रॉब्लम हो रही है। No coffee is milk, no coffee is milk, तो मिल्क का कॉफी से कोई संबंध है क्या डायरेक्टली? कोई रिलेशन नहीं है भाई, मिल्क का टी से है, है ना, और कॉफी का टी से डायरेक्ट रिलेशन तो कुछ नहीं है ना, तो इसका मतलब ये आपका नहीं होगा सही। ठीक है विक्रम, क्वेश्चन नंबर फाइव करते हैं सॉल्व अब। चलो क्वेश्चन नंबर फाइव करते हैं solve. All lions are tiger, all lions are tiger, ठीक है, no tiger is dog, all dog are cat, ठीक है, ऑल डॉग आर कैट। तो all lions are cat, all lions are cat, all lions are cat है क्या? नहीं है, मतलब ही नहीं होता। फिर some cat are tigers, some cat are tiger, ठीक है, मैच कर रहा है क्या? कैट वाला जो हमारी सर्किल है वो क्या टी में जा रही है? नहीं जा रही है, तो ये भी आपका गलत होगा। लेकिन यदि यहाँ पे आपसे बोला होता कि some cats are tiger is a possibility, तब ये सही होता। क्यों? क्योंकि यदि हम इसके सी को यहाँ टी के अंदर ले जाएं तो बाकी हमारे स्टेटमेंट्स में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो दोनों के दोनों गलत होंगे, यानी नाइदर वन और second follows option number A के साथ हम लोग जाएंगे। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, मजा आ रहा है नहीं आ रहा है क्लास में? आना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जल्दी जल्दी। No red is black, no red is black, ठीक है, ऑल ब्लैक आर ग्रीन। अच्छा इसको मैं इरेज कर दे रहा हूं क्योंकि इसमें मुझे थोड़ा सा इधर बना देता हूं मैं। No red is black, no red is black, ठीक है, ऑल ब्लैक आर ग्रीन, तो all black are green, all green are yellow, all green are yellow, ठीक हो गया। फिर ऑल ब्लैक आर येलो, क्या बोला गया? ऑल ब्लैक आर येलो, बिल्कुल सही होगा। क्यों? जो ब्लैक है वो येलो के अंदर आ रहा है, पूरा का पूरा ब्लैक। फिर at least some yellows are green, यानी कुछ येलो जो है वो ग्रीन है, कुछ येलो जो है वो क्या है, ग्रीन है, एटलीस्ट सम येलोज, तो कुछ येलो ग्रीन है, बिल्कुल है, कुछ येलो, भाई येलो वाला पार्ट तो ये पूरा है और वो ग्रीन के अंदर आ रहा है, तो आपका ये भी सही है, यानी D both and one, both one and second follow. ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। सभी लोग गाइस आंसर करना, जो लोग रिकॉर्डेड देख रहे हैं कोशिश करिए लाइव आने की, ठीक है, और जो लोग लाइव हैं कोई क्लास छोड़ के मत जाओ, इतना टफ तो नहीं है, इजी क्वेश्चन है। कई लोग मुझे दिख रहा है क्लास छोड़ के चले जा रहे हैं, भाई क्यों, वाई, मजा नहीं आ रहा है क्लास में। सिलॉग सीखना बहुत जरूरी है, आ रहा है आपके एग्जाम में दो नंबर का। Some caps are hats, some caps are hats, some hats are shirt, many shirt, many का मतलब सम, कल मैंने आपको बताया था मैनी, मैनी का मतलब सम। मैंने क्या कहा था, यदि 99.99% है तो भी वो भी सम होगा। सिर्फ हम ऑल किसको कहेंगे, 100% को कहेंगे। मैनी का मतलब बहुत सारे, सारे तो नहीं ना, बहुत सारे, यानी सम शर्ट्स आर टाई, यानी some shirts are, some shirts are tie, some caps are tie, Some caps are tie नहीं है, पॉसिबिलिटी होता तो सही होता, वैसे गलत हो जाएगा। Not a single cap is tie, not a single का मतलब नो, कोई भी नहीं। No cap is tie, no cap is tie कोई संबंध है? नहीं है। अब देखो दोनों जगह कैप टाई है, दोनों गलत है, आइदर और फॉलो कर सकता है, सम और नो, सम और नो में आइदर और लगता नहीं लगता है, सम और नो में आइदर और लगता है। ओनली कंक्लूजन सेकंड फॉलोज, क्यों भाई, क्यों सुमंत बी क्यों बताया आपने, वाई बी? सेकंड कहां फॉलो कर रहा है? नॉट अ सिंगल का मतलब नो, कोई भी, no cap is tie, no cap is tie का कोई संबंध है क्या? नहीं है, ठीक है, नहीं है ना। तो देखो कैप और टाई है, कैप और टाई है, और सम और नो है, तो सम और नो में तो आइदर और वाली कंडीशन फेवरेबल होती है, ठीक है, होती है नहीं होती है। तो इसका मतलब हमारा ऑप्शन क्या जाएगा, हमारा ऑप्शन जाएगा ऑप्शन नंबर ई, आइदर और, आइदर कंक्लूजन वन और सेकंड फॉलोज, ठीक है। चलो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर एट है आपका all floors are building, all floors are building, ठीक है। फिर है all doors are building, all doors are building, तो यानी फ्लोर तो है ही है और जो डोर है वो भी बिल्डिंग के अंदर है, ठीक हो गया। Some buildings are not houses, कुछ बिल्डिंग ऐसी हैं जो हाउस नहीं है, ठीक है। चलो समझ में आ गया। Some floors are not doors, some floors are not door, नहीं पता भाई, हम श्योर ही नहीं है। जहां पे पॉजिटिव स्टेटमेंट आया, भाई फ्लोर और डोर के बारे में तो पॉजिटिव स्टेटमेंट है ना, तो नेगेटिव तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। कल भी बताया था मैंने आपको। Some houses are buildings is a possibility, some houses are building is a possibility, some houses, अब देखो क्या बोला है यहाँ पे, पॉसिबिलिटी बोला है, ध्यान ध्यान दीजिएगा। Some houses are building is a possibility, उसने बोला है कि some buildings are not houses, कुछ बिल्डिंग जो है हाउसेस नहीं है, लेकिन कुछ नहीं है, जो बाकी बची है वो तो हो सकती है ना, डायरेक्ट कनेक्शन तो नहीं है, यानी एक्यूरेट तो नहीं है, लेकिन पॉसिबिलिटी तो है कि भाई कुछ बिल्डिंग हाउस नहीं है, लेकिन कुछ हाउस तो बिल्डिंग हो सकती है। कैसे? इस हाउस को यदि हम ऐसे ना बनाएं, इस हाउस को यदि हम ऐसे बना दें कि भाई कुछ ये वाला जो बी का पोर्शन है, बिल्डिंग का पोर्शन है, वो हाउस नहीं है, ये वाला पोर्शन, लेकिन बाकी तो हाउस हो सकता है ना, यानी some houses are building is a possibility, बिल्कुल सही होगा, यानी ओनली कंक्लूजन सेकंड फॉलोज, ठीक है। चलो क्वेश्चन मैं बताते जा रहा हूं, क्या बात भाई स्ट्रेंथ कम होती जा रही है, मजा नहीं आ रहा क्या क्लास में? जरा फीडबैक दे दो पहले, क्या हुआ, कोई दिक्कत है क्लास में? क्लास इज गोइंग गुड और नॉट? एनी सजेशंस? स्ट्रेंथ कम क्यों हो रही है, क्या दिक्कत है? मजा आ रहा है क्लास में? मतलब I, I mean are you guys enjoying the session और नॉट? एक बार कमेंट सेक्शन में बताओ जरा, स्ट्रेंथ कम होने का रीजन क्या है, मतलब, आ, कुछ दिक्कत है या मैं आप लोगों को सॉल्व करने के लिए दूं?
चलो जो जा रहे हैं उनको जाने देते हैं, हम लोग सॉल्व करते हैं, ठीक है। Okay, a few salesman are girls, कुछ सेल्समैन गर्ल हैं। फ्यू का मतलब, फ्यू का मतलब some, some salesman are girl, some salesman are salesman, salesman are girl, ठीक है। All girl are sales women, यानी जो सारी की सारी गर्ल्स हैं वो सेल्स वुमेन है, ठीक है। ओके, फिर उसके बाद some sales women are house wife, इसमें से कुछ क्या है, हाउस वाइफ है, ठीक है। चलो, अ फ्यू सेल्समैन यानी some sales women are salesman, sales women sales women के अंदर आ रहा है तो ये सही होगा। Some house wives are girls, some house wives are girl, तो कुछ हाउस वाइफ गर्ल हैं, नहीं है, डायरेक्ट रिलेशन है क्या, एक्यूरेट नहीं है, पॉसिबिलिटी हो सकती थी बट डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, ठीक है। नहीं बोथ नहीं होगा सुमन, कैसे बोथ हो जाएगा? Some house wives are girls कहाँ है, हाउस वाइफ ये है गर्ल्स ये है, पॉसिबिलिटी में सही होता, वैसे सही नहीं हो सकता, यानी ऑप्शन वन फॉलोज, ठीक है, ऑप्शन वन फॉलोज होगा ओनली ए, ठीक है सुमंत। चलो भाई क्वेश्चन नंबर टेन, okay, a few ostrich are peacocks, ठीक है, फ्यू यानी some, some O, some O R P, ठीक है। चलो all P R S, all P R S, some S R D, some S R D, इस तरीके से हम लोग बोलते हैं जब करते हैं तो पूरा पूरा नाम लेने की जरूरत नहीं होती है वैसे। अब फ्यू यानी सम एस आर ओ, ठीक है, some swans are ostrich, some swan बिल्कुल एस ओ में आ रहा नहीं आ रहा तो यानी सही होगा। फिर सम डी आर पी, ठीक है, सम डी आर पी से कोई रिलेशन है डायरेक्ट नहीं है तो ये गलत होगा, यानी ओनली कंक्लूजन वन फॉलोज। हमें भी टाइम दो करने के लिए सर दस सेकेंड, ठीक है। चलो विक्रम की बात मान लेते हैं, अगली बार से आपको थोड़ा टाइम दिया जाएगा अगले क्वेश्चन से, ठीक है। चलो भाई विक्रम की बात हमने मान ली, अगले क्वेश्चन से हम आपको टाइम दे रहे हैं दस सेकंड का सॉल्व करने के लिए, ठीक है। चलो तो ये है आपके सामने पहला क्वेश्चन दूसरी पीडी, दूसरी पीडीएफ का। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, सॉल्व करो जल्दी से। अब आपको समय दिया जा रहा है, क्वेश्चन सॉल्व करिए। क्वेश्चन नंबर वन, थोड़ा सा और जूम करें क्या, जरूरत है? ओके चलिए, स्टेटमेंट कंक्लूजन आपके सामने दिया हुआ है, जल्दी से। चलो जल्दी सॉल्व करो गाइस, कम ऑन, देखते हैं कौन सबसे पहले आंसर करता है।
सुमंत कह रहे हैं डी, बाकी लोग जल्दी से डी। नितिन भी कह रहे हैं D, Vikram D, okay Sumant D, both right. चलिए समझ गया मैं आपका आंसर। सभी लोग जल्दी से आंसर करिए, देखते हैं। बोथ, अर्चना कह रही है ई, यानी only second follows, okay both, I think D. चलिए बहुत बढ़िया। अब देखते हैं नो एप्पल इज प्लम, ठीक है, नो एप्पल यानी नो ए इज पी, ठीक हो गया। All P R O, all P R O, all O R M, ठीक हो गया। अब ध्यान रखिएगा जो ये आपका है ना, जो आपका ये है, ये ए का सिर्फ पी से है, ठीक है, ओ या एम से नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। चलिए all P are mangoes, all P are mangoes बिल्कुल ठीक है। At least some mangoes are orange, some mangoes are orange, some mango are orange, बिल्कुल सही, दोनों सही होंगे, इसका तो कुछ पूछा ही नहीं उन्होंने, यानी ऑप्शन नंबर डी सही है, both one and second follows, ठीक है। अर्चना कोई बात नहीं, गलती होगी, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे गलती होगी तो वहां पे गलती नहीं होगी, बिल्कुल आराम से करिए। जिनका गलत हो रहा है, जो ऑफ रिकॉर्डेड भी देख रहे हैं, कोई इशू नहीं है, गलती होना अच्छी बात है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर सेकंड सॉल्व करिए quickly. All animals are mammals, no mammals is reptile, और रेप्टाइल आर एम्फीबियंस। चलो क्विकली सॉल्व करो गाइस, देखते हैं कौन आंसर करता है सबसे पहले। क्वेश्चन नंबर टू, सुमंत का आंसर आया है ए। अरे सुमंत आपका आंसर चेंज हो गया, सी, क्या बात, बी। अरे भाई इतना वेरिएशन आंसर में, सभी लोगों का अलग अलग आंसर आ रहा है। आइदर होगा सर क्या? सुमंत मैं चेक करता हूँ, आई एम नॉट श्योर, ठीक है चलो देखते हैं। ऑल एनिमल्स आर मैमल्स, ठीक है, यानी ऑल ए आर एम, ठीक हो गया। No M R R, no M R R, ठीक है। ऑल आर आर ए, अब ये देखो ये, ये अलग है, ये ए एम है, ये ए एन है, ठीक है, अलग अलग ले लिया हमने। चलो अब देखते हैं ऑल एनिमल्स आर एम्फीबियंस, एनिमल और एम्फीबियन का कोई रिलेशन है? नहीं है, दोनों गलत हो गए, ठीक है। Some amphibians are mammals, some amphibians, some amphibians are mammal, नहीं, कोई रिलेशन नहीं है। देखो आइदर और नहीं होगा, बिल-, बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। क्यों नहीं होगा सुमन? क्योंकि यहाँ पे एनिमल और एम्फीबियन है और यहाँ एम्फीबियन और मैमल्स है। यदि ये एनिमल होता ना तो जाके पॉसिबिलिटी थी कि आपका क्या होता, आपका आइदर और वाली कंडीशन होती, ठीक है। यानी दोनों गलत है, नाइदर फर्स्ट फॉलोज और नॉर सेकंड फॉलोज। चलो गाइस क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने है, जल्दी से सॉल्व करेंगे quickly. Question number third, question number third, चलिए सॉरी की कोई बात नहीं है, सॉल्व करिए क्वेश्चन नंबर थर्ड सॉल्व करिए। विक्रम डी कहता है D, okay D D okay, सभी लोग डी का ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, यानी बोथ वन एंड टू फॉलोज, राइट। चलो बाकी लोग भी बताइए जल्दी से। सी, थोड़ा सा बैकग्राउंड नॉइस आ रहा होगा आज, बगल में कीर्तन चल रहा है, ठीक है, तो थोड़ा सा अवॉइड करिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो भाई ऑप्शन एक अलग आ गया अर्चना का सी। चलो सॉल्व करते हैं। Some schools are classes, some schools are classes, some classes are teachers, all teachers are students, ठीक है। Some students are classes, some students are classes, बिल्कुल सही। All school being student is a possibility, all school being student बिल्कुल सही। यदि इसको हम पूरा कवर कर दें तो आपका सब कुछ कोई स्टेटमेंट में चेंज नहीं होगा, यानी दोनों की दोनों अच्छा पॉसिबिलिटी बिल्कुल दोनों सही है, तो इसका मतलब both one and two follows option number D, ठीक है अर्चना। चलो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, चलो जल्दी से quickly. Some buses are cars, no car is ship, all ships are bike. Question number four, जो लोग अभी जुड़े हैं just welcome to Qtricks guys. जल्दी से सिलॉग के क्वेश्चन चल रहे हैं, प्रैक्टिस सेशन चल रहा है सिलॉग का, जल्दी से क्वेश्चन करिए क्विकली।
विक्रम का आंसर आया है बी, यानी ओनली वन फॉलोज। चलिए बाकी लोग भी आंसर करिए जल्दी से। बी आई थिंक, नितिन भी कह रहे हैं बी। ओके, सभी लोग जा रहे हैं ऑप्शन नंबर बी के साथ, देखते हैं क्या है भाई, ठीक है। चलो, some buses are car, some buses are car, ठीक है। No car is ship, no car is ship, all ships are bikes, all ships are bike. जब दो बी एक साथ हो तो आप थोड़ा सा चेंज कर लिया करिए, ठीक है। Some buses are not bike, some buses are not bike, बिल्कुल नहीं। देखो आपकी गलती कहां पे हुई है वो समझो पहले, देखो भाई, ठीक है। Some buses are not bike, some buses यानी ये वाला हिस्सा आप लोगों ने सोचा बाइक नहीं है, लेकिन इसका जो रिलेशन है वो शिप से है, ना कि बाइक से है। बाइक से तो इसका कोई संबंध ही नहीं है, बाइक का जो कार है उससे कोई संबंध ही नहीं है, तो पहला वाला सही नहीं हो सकता, ठीक है। आपने क्या सोचा, some bikes are not, some buses are not bikes, लेकिन जो सी का रिलेशन नो का है वो सिर्फ शिप के साथ है, बाइक के साथ नहीं है। दूसरा, no bike is ship, no bike is ship, कोई मतलब ही नहीं है, because all ship are bike है, तो दोनों के दोनों गलत होंगे, यानी ऑप्शन नंबर ए होगा, नाइदर वन और नॉर सेकंड फॉलोज। यस अर्चना, बिल्कुल सही, केवल अर्चना का आंसर सही है भाई इस बार, वेरी गुड। ओम लेट हो गए हैं आप आज भी, टाइम से कोशिश करिए आने की, ठीक है। चलो समझ में आ गया, क्वेश्चन नंबर फाइव करिए सॉल्व अब जल्दी से। Question number five, question number five, all cups are, जल्दी से करो, रिपीट, ठीक है विक्रम, फिफ्थ वाला करिए, फिर फोर्थ वाला मैं रिपीट कर रहा हूं, चलिए जल्दी से, फोर्थ वाला मैं रिपीट कर दूंगा। क्वेश्चन नंबर फाइव करिए आप लोग। बी, मीना कह रही है बी, सुमंत भी कह रहे हैं बी। चलो बाकी लोग भी जल्दी से आंसर करो भाई क्विकली। फिफ्थ का बी, ओके मीना, फिफ्थ का बी।
चलिए भाई, बहुत लोगों ने आंसर कर दिया, अब सोल्यूशन करते हैं। ऑल कप्स आर सॉसर्स, यानी ऑल सी आर एस, ठीक है। चलो, ऑल प्लेट्स आर कप, यानी प्लेट यहाँ पे आएगा आपका, ठीक है। चलो मैं इसको इरेज करके दोबारा लिख देता हूँ, कई बार ऐसा होता है कि सेकंड स्टेटमेंट पहले आपको करना पड़ता है, यानी all plates are cups, all cups are saucers, ठीक है। फिर some saucers are spoon, spoon, ठीक है। तो पहला question, all plates being spoon is a possibility, all plates being spoon बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, ऑप्शन नंबर 1 ठीक है। All plates are not saucers नहीं हो सकता। जब स्टेटमेंट में कोई नेगेटिव सेंटेंस नहीं है, यदि सारे के सारे पॉजिटिव हैं, तो एक्यूरेसी में आपका एक्यूरेट आंसर में कभी भी नेगेटिव आंसर नहीं होगा, यानी option B only one follows. कल बताया था। क्वेश्चन नंबर 4 में दोबारा समझा दे रहा हूं, अ, विक्रम ने पूछा था some buses are not bike, ठीक है। देखो आप लोगों ने गलती जो की थी वो क्या की थी, आप लोगों ने समझा कि जो कार है उसका रिलेशन सीधे बाइक से है, ऐसा नहीं है। कार का रिलेशन केवल शिप से था, बाइक से कार का कोई रिलेशन नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए हम ये कह सकते हैं कि some some buses are not ship, but हम ये नहीं कह सकते कि some buses are not bikes, ठीक है। यही मैं समझाना चाह रहा था विक्रम, ठीक है। चलो भाई अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ, जो कि आपके सामने है, जल्दी से सॉल्व करिए। Question number 6, no cap is shirt, some trousers are cap, all beds are belts are shirts. चलो जल्दी से क्वेश्चन नंबर 6। बहुत बढ़िया सेशन चल रहा है गाइस, पूरी, पूरा पूरा सेशन को करिएगा। जो लोग रिकॉर्डेड देख रहे हैं आप लोग भी पूरे, पूरे लेसन को देखिएगा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, प्रैक्टिस आपकी अच्छी हो जाएगी, क्योंकि दो, एक नंबर या दो नंबर आपका ये स्ट्रॉन्ग करेगा। और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो आपका एग्जाम होने वाला है इसमें एक नंबर भी बहुत मायने रखता है, पॉइंट मार्क्स भी बहुत मायने रखता है, ठीक है। तो जल्दी से करिए। सिक्स क्वेश्चन का आंसर सुमंत गए हैं ऑप्शन नंबर बी के साथ। चलो भाई सभी लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, तो जल्दी से सॉल्व कर देते हैं। No cap is shirt, no cap is shirt, ठीक है। Some trousers are cap, some trousers are cap, all belts are shirt, यानी जो बेल्ट होगी वो इसके अंदर आएगी, ठीक है। मैं इसको दोबारा लिख देता हूं, चलिए, ठीक है। इसको थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, ये कर देते हैं शर्ट, और ऑल बेल्ट आर शर्ट है तो इसके अंदर बेल्ट आ जाएगी, ठीक हो गया। चलो अब no cap is trouser, no cap is trouser है ना। सम कैप्स, अब एक मिनट कुछ गलती हुई है क्या, कैप और ट्राउजर, No cap is shirt, some trousers are cap, ठीक है। नो कैप इज, अब देखो नो कैप इज ट्राउजर, तो सम कैप तो ट्राउजर है ही है, तो नो का तो कोई मतलब ही नहीं होता। फिर है all caps being trouser is a possibility, बिल्कुल हो सकता है, all caps being trouser is a possibility बिल्कुल होगा, यानी ये आपका पूरे में आ जाएगा, यानी ओनली कंक्लूजन सेकंड फॉलोज, ठीक है। चलो question number 7, well done guys, बहुत ही बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया चल रहे हैं आप लोग, बिल्कुल सही आंसर कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 7 सॉल्व करिए जल्दी से, क्वेश्चन नंबर 7 जल्दी से guys, question number 7। Sir, one suggestion that if all learners giving right answer, so there is no need of solution. Okay, Sumant, uh, the problem is na ki all are live right now. There are few students, few learners who, uh, study this as a recorded lesson. तो हो सकता है उनको ना आ रहा हो, तो इस वजह से ना, तो मैं ऐसा करूंगा, यदि आप लोग कर लेंगे उस सोल्यूशन को, सभी का आंसर सही है, तो मैं बहुत जल्दी उसको बता दूंगा, विद इन सेकंड्स बता दूंगा, क्योंकि जो लोग रिकॉर्डेड देख रहे हैं उनके लिए भी थोड़ा सा सोचना पड़ता है, ठीक है। मैं जल्दी बता दूंगा, टाइम वेस्ट नहीं होगा, मैं कुछ सेकंड्स में उसको समझा दूंगा, मैं बहुत ज्यादा एक्सप्लेन नहीं करूंगा, ठीक है। ओके सुमंत, वैसे अच्छा सजेशन है। चलो मीना गई है ऑप्शन नंबर 1 के साथ। चलो भाई जल्दी से आंसर करिए सब लोग क्विकली। ई के साथ गए हैं नितिन, यानी बोथ। बी के साथ गए हैं विक्रम, इतना वेरिएशन आंसर में भाई। ओ ए के साथ गए हैं ओम, ए अर्चना। चलो भाई बहुत वेरिएशन है, मैं बता देता हूं। No crow is bird, no crow is bird, ठीक हो गया। फिर some parrots are crow, some parrots are crow यानी some P R C, no bird is sparrow, no bird is sparrow, ठीक हो गया। चलो no crow is sparrow, no crow is sparrow, no crow is sparrow, कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है गाइस, ठीक है। नो क्रो इज स्पैरो, कोई डायरेक्ट रिलेशन है क्या? नहीं है भाई। सी का रिलेशन बी से है और पी से है, सी का एस से डायरेक्ट रिलेशन कुछ नहीं है। सर सोल्यूशन जरूरी है, यस राइट, तो ये वाला गलत हो जाएगा। Some parrots are not birds, some parrot are not birds, बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि all crow are not bird, और यहाँ पे जो थोड़ा पार्ट है क्रो का वो कौन सा है भाई? वो ये वाला है जो कि पैरेट के अंदर आता है, यानी some parrot are not bird बिल्कुल सही है, यानी ऑप्शन नंबर आपका सेकंड सही है, यानी B, if only conclusion second follows. Yes right Suman, Sumant और विक्रम का आंसर सही है। बाकी लोगों को समझ में आ गया होगा, गलती कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, सीखेंगे, गलती से इंसान सीखता है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 8 जल्दी से क्वेश्चन नंबर 8 सॉल्व करिए। क्वेश्चन नंबर 8, समझ नहीं आया ओम, ठीक है ओम क्वेश्चन नंबर 8 कर लीजिए, फिर मैं 7 को दोबारा स्विच करूंगा, ठीक है। समझ नहीं आया कोई बात नहीं, अभी 8 वाला का आंसर करिए, फिर मैं 7 पे दोबारा स्विच करूंगा आपको समझाने के लिए। वेट व्हाट हैपेंड, मतलब किसमें व्हाट हैपेंड? चलो 8th वाला कर लो, फिर मैं 7th वाला दोबारा समझा रहा हूं। 7th वाले में कोई डाउट है क्या? 7th वाले में यदि डाउट है तो I will make that clear. First attempt the 8th question, okay, after that सारे कंफ्यूजन जो है वो मैं क्लियर करता हूं 7th क्वेश्चन के लिए। सुमंत कह रहे हैं ई, यानी इफ ऑल कंक्लूजन 1 2 3 और सारे फॉलोज कर रहे हैं, ओके। चलिए बाकी लोग ई शायद, अर्चना भी कह रही है ई, नितिन भी कह रहे हैं ई, ई। चलो सभी लोग ई का आंसर कर रहे हैं, जल्दी से बता देता हूं। Some milk are curd, some milk are curd, ठीक है। Some curd are butter milk, butter milk, all butter milk are butter, ठीक हो गया। नो बटर इज घी, ठीक हो गया, ठीक है। No butter milk is ghee, no butter milk is ghee बिल्कुल सही है, क्योंकि बटर घी नहीं है तो बटर के अंदर बटर मिल्क आता है। Some butter is curd, some butter is curd, butter is curd बिल्कुल सही है, सम बटर इज कर्ड बिल्कुल सही है, इसके अंदर आ रहा आ रहा है, देखो ये। Some curd is not ghee, some curd is not ghee बिल्कुल सही है। जो कर्ड का ये वाला पोर्शन है वो आपका बटर के अंदर आ रहा है और कोई बटर घी नहीं है, तो हम कह सकते हैं कि some curd are not ghee, यानी ऑप्शन 1 2 3 तीनों ही कंक्लूजन ठीक है। ऑप्शन नंबर ई के साथ हम लोग चलेंगे, that is conclusion 1 second and third follows, ठीक है। चलो मैं क्वेश्चन नंबर 7 पे स्विच कर रहा हूं, कुछ डाउट था मेरे ख्याल से काफी लोगों को, तो इसको समझ लीजिए, दोबारा मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7 को चलो देखो, क्वेश्चन नंबर 7 देखो दोबारा। क्वेश्चन नंबर 7 क्या कह रहा है? No crow is bird, no crow is bird, ठीक है। फिर some parrots are crow, some parrots are crow, फिर no bird is sparrow, no bird is sparrow, ठीक हो गया। चलिए अब देखिए ध्यान से, ठीक। अब देखो no bird is, no crow is sparrow, no crow is sparrow, sparrow का क्रो से कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है, नहीं है ना, तो ये तो गलत हो जाएगा, क्योंकि क्रो का स्पैरो से कोई डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। क्रो का हमारे पास सिर्फ ये इंफॉर्मेशन है कि some crow are parrot and no crow is bird, तो स्पैरो से कोई रिलेशन नहीं है। स्पैरो से रिलेशन कब होता? जब स्पैरो बी से सम के रिलेशन में होता या ऑल के रिलेशन में होता। फिर some parrots are not bird, some parrots are not bird. अब देखिए क्योंकि नो क्रो इज बर्ड है और क्रो के अंदर थोड़ा सा पैरेट का पार्ट है, तो हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा जो पैरेट है वो बर्ड नहीं है, यानी ये वाला पूरा हिस्सा बर्ड नहीं है और इस पूरे हिस्से के अंदर थोड़ा सा पैरेट आ रहा है, तो इसका मतलब some parrots are not bird आपका सही होगा। आई होप अब डाउट क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ बढ़ते हैं फिर। अब क्वेश्चन नंबर 9 आपके सामने है, जल्दी से सॉल्व करिए quickly. Question number 9, no no Suman, no, no one will mind, it was your suggestion. Suggestion कोई भी दे सकता है, किसी ने माइंड नहीं किया सुमन, डोंट वरी, ठीक है। सजेशन कोई भी दे सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, no issue, no, no one will mind, don't worry, you just focus on your studies, no problem. चलिए क्वेश्चन नंबर 9, चलिए जल्दी सॉल्व करिएगा इस क्वेश्चन नंबर 9। ई ओम बता रहे हैं ई यानी बोथ, सुमन बता रहे हैं सी यानी आइदर और, ओके ये तो बिल्कुल दोनों कॉन्ट्रडिक्ट हो गए भाई। चलो जल्दी से, अर्चना भी, अर्चना डी, अब तो भाई मुझे पकड़ना ही पड़ेगा पेन क्योंकि सारे आंसर डिफरेंट आ रहे हैं। चलो all C, all letters are envelopes, all letters are envelopes, no envelope is post office, no envelope is post office, ठीक हो गया। Some post office are postman, some post office are postman, ठीक है। सम पोस्टमैन आर लेटर्स, क्या पोस्टमैन का लेटर से कोई डायरेक्ट रिलेशन है? नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा। No postman is letter, no postman is letter, कोई रिलेशन नहीं है। हम ये कह सकते हैं कि some postman, some postman are not letter, हम ये जरूर कह सकते हैं, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि नो पोस्टमैन इन लेटर। हम ये कब कह सकते थे? यदि यहाँ पे पॉसिबिलिटी आता कि no postman is a letter is a possibility, तो हम पोस्टमैन को इसके अंदर रख देते, हमारा स्टेटमेंट भी चेंज नहीं होता और पॉसिबिलिटी सही हो जाती। लेकिन अभी ये गलत होगा, दोनों गलत हैं तो हमें देखना आइदर एरो वाला है नहीं है, बिल्कुल है।
पोस्टमैन लेटर, पोस्टमैन लेटर बिल्कुल फॉलो कर रहा है। सम और नो में आइदर केस होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर होगा गाइस, आइदर वन और सेकंड फॉलोज, ठीक है, आइदर वन और सेकंड फॉलोज। देखो हमेशा दोनों गलत लिख के सीधे जो है नाइदर नॉर में क्लिक मत कर देना, दोनों में से कोई नहीं, और वाला ऑप्शन भी होगा, आइदर और वाला ऑप्शन भी वहां पे होगा, ठीक है। वर्षा का और सुमन का आंसर बिल्कुल सही है, all of, uh, well done, both of you well done guys. और जिन लोगों का गलत हुआ है कोई बात नहीं, आइदर का, आइदर और का केस मैंने आज ही करवाया है, कल थोड़ा सा करवाया हुआ था, आज मैंने डिटेल में आपको बताया है, तो कोई दिक्कत नहीं है, चीजें क्लियर धीरे धीरे हो जाएंगी जब प्रैक्टिस करोगे आप। तो क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने है, no animal is rat, some crows are animal, all bears are rat. चलो जल्दी से करो। सम और नो होने पर नितिन आइदर और और का केस होगा, ठीक है, सम और नो। आप ना एक काम करना, आज के सेशन में आप मुझे लगता है लेट आए होंगे, शुरू से एक बार देखिएगा, ठीक है, आइदर और का केस आपको क्लियर हो जाएगा, और कल का भी एक बार देख लीजिएगा, मैं दोबारा भी एक्सप्लेन कर दूंगा। चलिए ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन को कर लीजिए, फिर मैं दोबारा एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ आइदर और की कंडीशन, जल्दी से। चलिए ई के साथ गए हैं सुमंत और ए के साथ गए हैं, गई हैं मीना, अर्चना भी कह रही है ए। देखते हैं, बहुत वेरिएशन है आंसर में तो मैं करवा देता हूं। देखिए, no animal is rat, no animal is rat, ठीक है। फिर है some cows are animal, some cow are animal, तो भाई सम काउ आर एनिमल, ठीक है। ऑल बियर्स आर रेड, अब देखो इसके अंदर बियर्स आएगा, ठीक है। चलो समझ में आ गया। Some animals are cow, some animals are cow, बिल्कुल सम काउ आर एनिमल है तो सम एनिमल्स आर काउ भी होगा ही होगा। फिर no bear is an animal, no bear is an animal, कोई बिल्कुल रिलेशन है, बिकॉज क्या बोला गया था, नो एनिमल इज रेड, यानी नो रेड इज एनिमल, और रेड के अंदर आपका बियर आ रहा है तो नो बी इज ए भी आपका फॉलो करेगा, यानी बोथ कंक्लूजन आर राइट, यानी ऑप्शन नंबर ई। सुमंत का आंसर बिल्कुल सही है, यहाँ पे ए नहीं होगा गाइस, ओनली वन फॉलोज नहीं। नो बियर इज एनिमल कैसे सही हुआ, क्योंकि ए और आर में दोनों में नो का रिलेशन है और जो बी है वो आर के अंदर है, तो इसका मतलब बी का भी ए से नो का ही रिलेशन होगा। सबको समझ में आया? जिन लोगों ने गलत आंसर किया था, क्या आप लोगों को अब समझ में आ गया है, अब क्लियर है? Make me confirm in the comment section कि हाँ सर अब समझ में आ गया, अब क्लियर है। चलो जल्दी से कमेंट में बताइए कि क्लियर है, जल्दी से।
चलो सभी लोग बताएं क्लियर है या नहीं है। चलो next question, question number 11, come on, question number 11, question number 11 बताएं। अच्छा इसमें सी टू सी थ्री कुछ दे रखा है, ये मिसप्रिंटेड हो गया है गाइस, ठीक है। अच्छा सी थ्री का मतलब है कंक्लूजन 3, सी वन का मतलब है कंक्लूजन 1 और सी थ्री का मतलब है कंक्लूजन 3, ठीक है। इस तरह से, घबराइएगा मत। चलो जल्दी से सॉल्व करो। इसके बाद हम लोग एक आइदर और का कंडीशन जो है दोबारा से सीखेंगे एक बार और, ठीक है, मैं एक्सप्लेन कर दूंगा, उसके बाद बाकी क्वेश्चंस करेंगे। ये कई लोगों को दिक्कत हो रही है आइदर और में दोबारा से, कंफ्यूजिंग है काफी, practice needed. Vikram no problem, अभी हो जाएगी practice. Some oranges are apple, some oranges are apple, ठीक है। ऑल लेमन्स आर एप्पल, अब देखो यानी जो लेमन है वो एप्पल के अंदर आएगा, ठीक है। फिर no apple is guava, no apple is guava, ठीक है। ऑप्शन नंबर ई के साथ सुमंत और मीना गई हैं। फिर है some oranges are lemon, some oranges are lemon, कोई डायरेक्ट रिलेशन है क्या सम का? नहीं है, नहीं है ना, डायरेक्ट पॉसिबिलिटी हो सकती थी लेकिन डायरेक्ट रिलेशन नहीं है। फिर all guavas being lemon is a possibility, all guavas being lemon is a possibility, all guavas being lemon, क्या पॉसिबिलिटी है? ऑप्शन नंबर ई बताया है किसने, मीना ने और, और ओम ने भी, यानी none of these. None of these का मतलब क्या है? कौन सा सही आ रहा है, कौन सा सही आ रहा है बताओ? नन ऑफ दीज का मतलब क्या होता है पता है आपको? चलो all guavas being lemon is a possibility, all guavas lemon कभी नहीं हो सकता, क्योंकि भाई यदि गुआवा को थोड़ा सा भी लेमन होना है तो ए के अंदर जाना पड़ेगा, ठीक है, ए के अंदर जाना पड़ेगा, और गुआवा कभी भी ए के अंदर नहीं जा सकता क्योंकि इसमें नो का रिलेशन है, तो ये तो गलत हो गया। फिर है no orange is lemon, no orange is lemon, कोई रिलेशन नहीं है, नो का डायरेक्ट रिलेशन तो है ही नहीं। अब तीनों गलत हैं, आइदर और वाला केस भी है, देख लेते हैं। फर्स्ट और थ्री में आइदर केस बोला है इसने, तो orange lemon, orange lemon, some और नो, ठीक है, सम और नो, यानी इसका मतलब फर्स्ट और थर्ड में आइदर केस लगेगा, तीसरा दूसरा आपका गलत होगा, यानी ऑप्शन नंबर बी ठीक है। वर्षा का आंसर बिल्कुल सही है। सभी लोगों को समझ में आया नहीं आया?
सभी लोगों को क्लियर है, समझ में आया? ठीक है, एक बार आइदर और का कंसेप्ट ना मैं दोबारा क्लियर कर दे रहा हूं, चलो ठीक है, एक बार दोबारा मैं आइदर और का कंसेप्ट क्लियर कर दे रहा हूं, जरा ध्यान देना इधर, ठीक है। चलो देखो, अब आइदर और वाली कंडीशन क्या होती है, नेट इशू, बस अभी एंड करते हैं क्लास को, दीपा ध्यान दीजिए इधर, ठीक है। चलो, समझ नहीं आ रहा है सर, समझ में नहीं आ रहा ना ओम, बस आइदर और वाला कंसेप्ट देखो इधर क्या होता है, ठीक है। आइदर और वाले कंसेप्ट में जो आपका कंक्लूजन होगा, कल वाली क्लास में आप थे नहीं क्या, जो कल वाली क्लास में नहीं थे उसको भी दोबारा देख लीजिएगा, उसमें मैंने बेसिक बताए हैं। कंक्लूजन जो होंगे, मान लो कि वन और टू कंक्लूजन है, या थ्री कंक्लूजन है, या चार कंक्लूजन है, भाई चार कंक्लूजन मैक्सिमम हो सकते हैं, ठीक है। मान लेते हैं कि ये कंक्लूजन आपके पास दिए हुए हैं। अब दो कंक्लूजन, मान लो कि दो कंक्लूजन आपके रॉन्ग आए हैं और बाकी दो ठीक आए हैं, कोई भी दो गलत आ सकते हैं, ठीक है। तो जब दो कंक्लूजन गलत आ रहे हैं, चाहे चार हो चाहे दो ही कंक्लूजन दिए हुए हैं आपको और दोनों के दोनों गलत हैं, तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले ऑप्शंस में देखना है, जो आपके आंसर वाले ऑप्शन है वहां पे आपको चेक करना है कि क्या आइदर और और जैसा कुछ लिखा हुआ है, कि या पहला या दूसरा, इस टाइप से हिंदी में लिखा हुआ होगा, ऐसा कुछ लिखा हुआ है क्या। यदि लिखा हुआ है तो आपको जाना है अपने कंक्लूजन में दोबारा, ठीक है। दोबारा जाके क्या करना है, दोबारा जाके आपको ये वाला पेयर चेक करना है। मान लो जैसे हम लोग कर रहे थे ना एप्पल गुआवा, तो एप्पल गुआवा की जगह मैं ए बी मान लेता हूं। मान लो जो तो ये दो कंक्लूजन थे उसमें से एक कंक्लूजन आपका क्या था, एक था some A are B, some A are B, और दूसरा था some A are not B, ठीक है। ऑप्शन में तो सिर्फ दो कंक्लूजन की बात कर रहा है ना, तीन ऑप्शन तो नहीं है। एक मिनट सुमन, मैं स्विच करूंगा उस पर, फिर उस पर बात करते हैं हम लोग, ठीक है। Some A are not B, दोनों स्टेटमेंट गलत आए हैं, जब हमने स्टेटमेंट के डायग्राम से चेक किया है दोनों गलत हैं। लेकिन जब ऐसी कंडीशन आए कि दोनों गलत हों और जब दोनों गलत हों और आपसे बोला जाए कि ए और बी आपका सेम है, यहाँ पे जो आपके वर्ड हैं, यानी जैसे गुआवा है या जो भी एप्पल यूज हुआ है, जो केसेस हैं ए बी ए बी ये सेम है, दोनों केसेस, दोनों केसेस सेम है। उस कंडीशन में उसके बाद ये दो चीजें चेक कर लिया आपने, पहले आपने गलत चेक कर लिया, फिर आपने क्या चेक किया कि ये जो चीजें हैं दोनों जगह पे दोनों ही कंक्लूजन में सेम है, कोई अंतर नहीं है। तो सम और क्या चेक करोगे आप, ये सम ऑल चेक करोगे। इन दोनों स्टेटमेंट में, पहले स्टेटमेंट में सम होना चाहिए और दूसरे में सम नॉट होना चाहिए, या पहले स्टेटमेंट में सम होना चाहिए दूसरे में नो होना चाहिए, या पहले में ऑल होना चाहिए तीसरे में सम नॉट होना चाहिए। ये तीन है। लाइक एग्जाम्पल के तौर पे मान लो कि दो कंक्लूजन गलत हैं, उसमें से पहला कंक्लूजन है some A are B some A are not B, तो ये आइदर और का केस होगा। उसी तरह some B are A some A are not B, ये आइदर और का केस होगा, ठीक है। Some A is B no A is B, some B is A no A is B, तो ये सारे आइदर और के केस होंगे।
ठीक है, समझ में आ गया ओम? अब यदि क्लियर नहीं है ना तो आप ना कल वाला एक बार लेक्चर देख लेना, वहां पे आपको क्लियर हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया? अब कल वाला लेक्चर एक बार देख लीजिएगा तो चीजें और क्लियर हो जाएंगी। अभी मैं और प्रैक्टिस करवाऊंगा तो और समझ में आ जाएगा। अब जरा बढ़ते हैं सुमंत के डाउट की तरफ। सुमंत कह रहे हैं कि ऑप्शन में तो सिर्फ दो कंक्लूजन की बात कर रहा है ना, तीन ऑप्शन तो नहीं है। अच्छा ठीक है, बिल्कुल। तो हमारा कंक्लूजन कौन सा था? वो इलेवन था ना, ये वाला था। ठीक है, तो सम ऑरेंजेस यानी आइदर और वाला है, दूसरा वाला गलत है ना, दूसरा वाला गलत है। ठीक है, तो हाँ बिल्कुल गाइस, ठीक है, बिल्कुल सही जो है बोला है सुमंत ने, यहाँ पे मुझसे गलती हुई है क्योंकि आइदर और तो इसमें लग रहा है लेकिन दूसरा वाला गलत भी तो है, यानी जो इसका सही आंसर होना चाहिए था वो ये होना चाहिए था कि आइदर सी वन और C three follows and second non do not follow. ठीक है, डू नॉट फॉलो ये होना चाहिए था। बिल्कुल सुमंत, बहुत बिल्कुल सही जी सर, फिर से वीडियो देखनी होगी। बिल्कुल ओम, बिल्कुल देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि देखो ऐसा है ना, वहां पे मैंने जो स्लाइड्स बनाई थी वो मैंने बिल्कुल कंफर्टेबल तरीके से बनाई थी जिससे आपको समझ में आए। आज जो है प्रैक्टिस सेशन था। ठीक है, सुमंत बिल्कुल सही थे, thank you so much for this Sumant. ठीक है, ये जो ऑप्शन होना चाहिए नन ऑफ दीज ही इसका आंसर होगा, इसका आंसर नन ऑफ दीज होगा। क्यों? क्योंकि सही आंसर आपका होना चाहिए कि आइदर सी वन और C three follows and C two, either C one और C three follows and C two does not follow, यानी नन ऑफ दीज जिन लोगों ने आंसर किया बिल्कुल सही किया है, आइदर सी वन सी थ्री और सेकंड फॉलोज आना चाहिए आंसर। ठीक है, नन ऑफ दीज ही होगा इसका आंसर। ठीक है गाइज, क्लियर है, समझ में आ गया सबको? ठीक है, अब देखो एक दूसरी बात, अभी क्वेश्चन पचास करने थे हमें, लेकिन सिर्फ इक्कीस क्वेश्चन सॉल्व हुए हैं। ठीक, क्योंकि टाइम थोड़ा सा कम था, आज क्लास लेट भी शुरू हुई थी, but I have to end the class right now. लेकिन, लेकिन टेलीग्राम चैनल जिन लोगों ने ज्वाइन नहीं किया, टेलीग्राम चैनल अभी ज्वाइन करिए क्लास के बाद, क्योंकि मैं टेलीग्राम चैनल पे जो ये पीडीएफ है, इस पीडीएफ में पचास क्वेश्चन है जिसमें से ग्यारह आप कर चुके हैं। ये पीडीएफ मैं वहां पे सेंड कर रहा हूं, इसके आंसर्स भी पीडीएफ में दिए हुए हैं, ये वन का कौन सा है, वन का टू का कौन सा है, उससे आप चेक भी कर सकते हैं। ठीक है guys, is it clear to all of you? तो आप इस पीडीएफ से बाकी जो बचे हुए उनचास क्वेश्चन है, नहीं सॉरी उनतालीस क्वेश्चन है, उनको जरूर सॉल्व करिए। ठीक है, प्रैक्टिस करेंगे तो आप ही के लिए फायदा है। सबको समझ में आया क्या करना है? डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। मैं वहां पे जस्ट अभी पीडीएफ भेज रहा हूं, वहां से आप सारे क्वेश्चन सॉल्व करिए, आपका टाइम भी बच जाएगा और बहुत जल्दी आप लोग कर लेंगे। सबको समझ में आ गया मैंने क्या कहा? एक बार कमेंट सेक्शन में बताओ सभी लोग के सर समझ में आ गया, जल्दी बताओ यार, जल्दी जल्दी जल्दी, कमेंट नहीं करते हो आप लोग, जल्दी से बताइए।
हाँ बिल्कुल नितिन, प्रैक्टिस सेट भी करवाएंगे। कल हमने एक पेपर सॉल्व किया था पुराना, प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करवाया था। हाँ जी, तो I am just within two, two minute, बस क्लास एंड होते ही पीडीएफ मिल जाएगा आपको टेलीग्राम पे। तो जिन लोगों ने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए, वहां से ग्रुप भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ठीक है। चलो बिल्कुल पुराने पेपर भी सॉल्व होंगे, सब कुछ होगा, सब कुछ हो रहा है धीरे धीरे। देखो कोई भी चीज जल्दी नहीं होती, एक तो इतना लेट हमने शुरू किया था, है ना, तो थोड़ा टाइम तो लगेगा, ठीक है। चलो guys, thank you so much to be here, to be this class. आज एक घंटे क्लास नहीं हो पाई है, लेट सेशन शुरू हुआ था इंटरनेट की वजह से, but I have to go right now, preparation करनी होती है कल की क्लासेस की, ठीक है, बहुत काम होता है, तो अभी मैं नहीं ले पा रहा हूँ एक्स्ट्रा क्लास आज खास करके, ठीक है। कल के लिए कुछ प्रिपरेशन है, तो कल फिर हम लोग मिलेंगे और कोशिश करेंगे क्लास को एक्स्ट्रा और खींचने की, ठीक है। ऑल सब्जेक्ट क्या है, रीजनिंग और मैथ्स। बिल्कुल नितिन, रीजनिंग और मैथ जो आपका जीआईटी वाला सेक्शन है, जनरल इंटेलिजेंस टेस्ट का जो सेक्शन है, जो 25 नंबर स्कोर करता है, ठीक है, ये वाला सेक्शन मैं करवा रहा हूं आपको, बहुत सारी वीडियोस मैं करवा चुका हूं, ठीक है, तो उनको जरूर देख लीजिएगा एक बार ध्यान से। चलिए okay guys, thank you so much all of you, और जो लोग थैंक यू कह रहे हैं उनको मोस्ट वेलकम। फिर मिलेंगे आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक के लिए bye bye, good night, take care, अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। हिंदी भी वर्षा हिंदी में भी होते हैं, आप एक काम करिएगा, जो पुराने सेशन है ना उसमें मैंने हिंदी इंग्लिश दोनों में कराया है, क्योंकि सिलॉग इंग्लिश में करना चाहिए, क्योंकि सिलॉग इंग्लिश में करना चाहिए, हिंदी में आपको बहुत दिक्कत होगी सिलॉग करने में। कोई इसमें बहुत खतरनाक इंग्लिश नहीं है, ये नॉर्मल वर्ड्स हैं, इजीली आप समझ सकते हैं, ठीक है, इसीलिए मैंने इंग्लिश में कराया है इनको, ठीक है। चलो गाइज, शेयर कर देना अपने सभी फ्रेंड्स के साथ। मैं शेयर करने के लिए बहुत ज्यादा कहता नहीं हूँ, लेकिन शेयर कर देना और लोगों का भी भला हो जाएगा और लोग भी सीख जाएंगे, ठीक है। और लाइक तो जरूर कर देना सेशन को, प्लीज लाइक कर देना, ये तो मैं कहूंगा, इंस्टेंट करूंगा कि लाइक जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करिए। Bye bye guys, take care, good night.